अनायोग, अभ्यर्थियों के लिए आनलाइन परिक्षा हेतु तेयार इस वीडियो में आपका स्वागत करता है। हमें आशा है कि ये वीडियो आपको उन महत्वपोर्ण निर्देशों के माध्यम से मार्ग दर्शन करने में मदद करेगा, जो आपको परिक्षा में जाने से पहले परिक्षा के दिन और परिक्षा पूरी करने के बाद पालन करने की आवश्शकता है। हम आपसे अन्दरोध करते हैं कि कृप्या सभी दिशा निर्देशों को समझने के लिए इस वीडियो को ध्यान से देखें, ताकि आप परिक्षा प्रक्रिया को सुचारो रूप से और आसानी से पूरा कर सकें। परिक्षा से कुछ दिन पहले आपको एक इमेल और एक SMS प्राप्त होगा जो आपको सूचित करेगा कि वेब साइट पर प्रवेशपत्र होस्ट किये जा चुके हैं। आवश्यक लॉग इन विवरंड का उप्योग करके लॉग इन करें। फिर प्रवेशपत्र डाउनलोड करें और प्रेंट आउट लें। इसके लिए उप्योग में लाया जा रहा फोन नंबर वो एमेल ही आवेदन में पंजिकृत करें। क्रप्यां अपने प्रवेशपत्र के विवरंड को ध्यान से जाचें। किसी भी विसंगति के मामले में अपने विवरंड के सath इमेल हेलप डेस्क से तुरं संपर्क करें। आवश्यक रिपोर्टिंग समय और विवरण के साथ प्रवेश पत्र पर अपना नाम, फोटो, परिक्षा स्थल का नाम और पता, परिक्षा तिथी और पाली की कृपया जांच करें। परिक्षा के दिन के लिए आवश्यक निर्देश का भी इसमें उर्ले किया जाएगा। आपको अपने प्रवेश पत्र में उर्ले कीत मूल फोटो, पहचान्थ पत्र के रूप में मूल आधार कार्ड, मतदाथा पहचानथ पत्र, पैंड़ कार्ड या पास्पोर्ट ही अनु कृप्या ध्यान दें कि राशन कार्ट को वैद पहचान पत्र प्रमान के रूप में स्विकार नहीं किया जाएगा। कृप्या अपने दस्तावेजों और प्रवेश पत्र के प्रिंट आउट के साथ परिक्षा से एक दिन पहले तयार रहें ताकि आप किसी भी महत्वपूर्ण दस्तावेज को परिक्षा केंदर में ले जाने से ना चुकें। कि प्रवेश पत्र में दी गए रिपोर्टिंग समय के बाद किसी भी अभ्यर्थी को केंदर में प्रवेश करने की अनुमती नहीं दी जाएगी। अभ्यर्थियों को सुझाव है कि परिक्षा से कम से कम एक दिन पहले परिक्षा केंदर को जाकर देख लें। ताकि आप उस क्षेत्र से परिचित हो सकें जिससे की परिक्षा के दिन आप केंदर तक नेरधारित समय पर पहुंच सकें। कृप्या सुनिश्चित करें कि आप किसी भी मोल्यवान या प्रतिबंधित वस्तों को ना ले जाएं। क्योंकि परिक्षा केंदर में उनको सुरक्षित रखने का या उनकी सुरक्षा का आश्वासन नहीं दिया जा सकता है, इसकी जिम्मेदारी अभ्यर्थिकी होगी। प्रतिबंधित वस्तों को लेखर परिक्षा केंदर में प्रवेश वर्जित है, मोबाइल फोन, ब्लूटूथ उपकरण, कैलकुलेटर, पेन, धातों की बनी आवश्यक सामगरी, हाथ घड़ी, बड़ी अंगुठियां वह अन्य आभूशन जो सामाजिक पहचान ना हो जैसे कि मंगल सूत्र, कोई भी सामगरी या धारदार वस्तु जो दूसरों की के लिए हानी कारक या खत्रा हो सकती है, पुस्त के हैं, द्रिश्टी हीनता, लोको मोटर विकलांगता और सेरिब्रेल पॉलसी आदी दिव्यांग श्रेनी की अभ्यर्थी की मांग पर लिपिक की सुविधा दी जाएगी, इस श्रेनी या अन्य श्रेनी के अंतरगत अभ्य है और एक सहायक आविशक है, ऐसे अभ्यर्थी आयोक के सचीव को प्रविश्पत्र जारी होने के तीन दिन के भीतर अनिवारे रूप से सप्रमान अनुरोध इमेल पर भेजेंगे, अभ्यर्थियों को अपने स्वयंग के सहायक को लाने की अनुमती दी जाएगी, किन्तु सहायक की अरहता, संबंधित पत की न्यूनतम अरहता मान दंड से कम होनी चाहिए। केंद्र को सत्यापित किया जाएगा और आपके विवरण केंद्र समन्वयक द्वारा जाचे जाएंगे। जैसे ही आप केंद्र में प्रवेश करते हैं, आपके परिक्षा पाली के अनुसार आवंटिट के गए अपने अनुक्रमांक, भावन मन्जिल, कक्ष संख्या की जाच करने के लिए कृपया बैठक योजना बोर्ड देखें। आपको सुरक्षा कर्मियों द्वारा ये जानने के लिए तलाशा जाएगा कि आप कोई प्रतिबंधित सामान नहीं ले जा रहे हैं। महिला उम्मिद्वारों को महिला कर्मी द्वारा तलाश आ जाएगा। इस प्रक्रिया के दोरान आपके सहयोग का आगरह किया जाता है। जाच में मेटल डिटेक्टर का भी उप्योग किया जा सकता है। अतह धातु की वस्तूओं का अनावश्यक उप्योग ना करें। परिक्षा कक्ष के लिए बताए गए संकेतोकों के अनुसार निर्देशों का पालन करें और केंद्र समनवयक के निर्देशों का पालन करें। परिक्षा कक्ष के निकट एक बैठक योजना लगाई जाएगी। क्रपया परिक्षा कक्ष के सामने अपना अनुक्रमांक ये जानने के लिए देखें कि आप सही मन्जिल और कक्ष संख्या पर हैं. संबंधित कक्ष के निकट सत्यापन डेस्ट पर सत्यापन अधिकारी आपकी फोटो और अंगोली निशान यानि फिंगर प्रिंट लेगा और आपको परिक्षा कक्ष की ओर निर्देशित करेगा. एक बार जब आप परिक्षा कक्ष में पहुँच जाते हैं, तो परिक्षा प्रशासक आपके प्रवेश पत्र और मोल फोटो पहचान पत्र को सत्यापित करेगा. अपने अनुक्रमांग के अनुसार आपको आवंटित की गए कंप्यूटर पर क्रपया बैट जाएं. यदि आपको किसी भी तरह की सेटिंग सहायता की आवशकता हो, तो आप परिक्षा कक्ष प्रशासक से पूछ सकते हैं. कोविट-19 संक्रमन के दृष्टिगत इस सारी प्रक्रिया में सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन अनिवार्य है. क्रपया निर्देशों को ध्यान से सुनें और इनका पालन करें. उपस्थिती पत्रक पर हस्ताक्षर करें और आप से प्रवेश्बत्र लेने से पहले परिक्षा प्रशासक उस पर हस्ताक्षर करें ये सुनिश्चित करें. क्रप्या अन्य अभ्यर्थियों से बादचीत ना करें, अभ्यर्थियों के बीच की कोई बादचीत या अनुचित साधन का उपयोग परिक्षा की शुचिता बाधित करना माना जाएगा, एवं अभ्यर्थियों को परिक्षा के लिए आयोग्य खोशित कर दिया जाएगा, कि एक बार परिक्षा शुरू होने के बाद, परिक्षा समाप्थ होने तक, अभ्यर्थी को परिक्षा कक्ष छोड़ने की अनुमती नहीं होगी। करें और अपने अनुक्रम अंक तथा दिये गए पासवर्ट का उपयोग करके लॉग इन करें एक बार जब आप लॉग इन करेंगे तो आपको परिक्षा संबंधी निर्देश स्क्रीम पर दिखेंगे इसकी भाषा अंग्रेजी या हिंदी होगी क्रिपया निर्देशों को ध्यान से पढ़ें उपरी दाएं कोने पर ड्रॉप डाउन टॉगल विकल्प का उपयोग करके आप भाषा बदल सकते हैं एक बार जब आपने निर्देश पूरा पढ़ लिया हो तो क्रिपया अग्री बटन पर क्लिक करें और क्लोज पर क्लिक करें परिक्षा शुरू करने से पहले अपने अनुक्रमांक, नाम, फोटो और हस्ताक्षर को कंप्यूटर स्क्रीन पर जांच लें जिससे ये सुनिश्चित हो सकें कि आप अपने लिए निर्धारित कंप्यूटर पर ही बैठे हैं इसके बाद निर्धारित समय पर परिक्षा प्रारंब हो जाएगी कंप्यूटर स्क्रीन के दाएं कोने पर टाइमर होगा जो लगातार आपको समय की जानकारी देगा यदि किसी तक्नीकी कारण से आपके कंप्यूटर में व्यवधान आता है तो ऐसे व्यवधान के बाद टाइमर वही से शुरू होगा ऐसे में परीक्षा के समय की कोई हानी नहीं होगी आप अपनी पसंद के विकल्प पर क्लिक करके अपना उत्तर दे सकते हैं और Next पर क्लिक कर आप अगले प्रशन पर जा सकते हैं कृपया प्रत्यक प्रशन के अंक पर ध्यान देजिए और यदि रिणात्मक अंक हैं तो उस पर भी ध्यान देजिए कृपया ध्यान दें कि जैसे ही आप प्रशनों का उत्तर देना शुरू करेंगे आपको कम्प्यूटर स्क्रीन पर एक पैनल दिखेगा जो प्रशन हल करने की स्थिती को अलग-अलग रंगों से प्रदर्शित करेगा इस पैनल में प्रत्यक प्रशन संख्या अंकित होगी वह अभ्यर्थी किसी भी प्रशन को क्लिक कर उस पर जा सकता है पैनल में हरा रंग उन प्रश्णों के लिए जिनके उत्तर दिये जा चुके हैं नीला उन प्रश्णों के लिए जिनके उत्तर दिये गए हो लेकिन बाद में समीक्षा के लिए बुकमार के गए हो लाल उन प्रश्णों के लिए जिनके उत्तर ना दिये गए हो लेकिन बाद में समिक्षा के लिए बुकमार्क किये गए हो भूरा उन प्रश्णों के लिए जिनके उत्तर अभी तक ना दिये गए हो बाद में समिक्षा करने के लिए किसी भी एक प्रश्न को बुक्मार्क करने के लिए उपरी दाएं कोने पर बुक्मार्क विकल्प पर क्लिक करें यदि आप अपना उत्तर बदलना चाहते हैं तो कृपया लाल बटन पर क्लिक करें यदि आपकी परिक्षा में calculator की आवश्यक्ता होती है तो virtual calculator का उप्योग करने के लिए शिर्ष पर calculator विकल पर क्लिक करें एक बार जब आप अपनी परिक्षा पूरी कर लेते हैं, तो सब्मिट बटन पर क्लिक करें, आपको तीन चेतावनिया मिलेंगी, यदि आप परिक्षा पर वापस जाना चाहते हैं, तो Go To Test बटन पर क्लिक करें, और ये आपको परिक्षा प्रिष्ट पर वापस ले जाएगा यदि आप अपनी परिक्षा समाप्त करना चाहते हैं, तो Finish बटन पर क्लिक करें, अंतिम चेतावनिय में आपको सूचित किया जाएगा, कि परिक्षा प्रिष्ट पर वापस जाने का ये आपका अंतिम मौका है, फिर आप अंतिम बार Finish बटन क्लिक कर परिक्षा पूर्ण क चांच लें कि आपने पीछे कुछ भी नहीं छोड़ा है, परिक्षा के परिक्षा के बाद निधारित अवधी में आयोग, उत्तरकुंजी वप्रत्यक अभ्यर्थियों के प्रश्न उत्तरों को आयोग की वेबसाइट पर अभ्यर्थियों के लिए अप्लोड करेगा, अभ उत्तरकुंजी का प्रकाशन, अभ्यर्थि के उत्तरपत्र आदी के प्रकाशन की जानकारी आयोग द्वारा, इमेल या SMS से दी जाएगी, अभिलेक सत्यापन के समय, लिखित परिक्षा में चैनित अभ्यर्थियों के बायोमेट्रिक्स को पुना सत्यापित किया जाएगा, केवल वे अभ्यर्थि जिन्हें सफलता पूर्वक सत्यापित किया जाता है, उन्हें ही अभिलेक सत्यापन की अनुमती दी जाएगी, आयोग आशा करता है कि इस वीडियो से अभ्यर्थियों को कंप्यूटर आधारित परिक्षा की प्रक्रिया समझने में मदद मिली होगी आउनलाइन परिक्षाओं के लिए सभी अभ्यर्थियों को शुबकाम नाएं